Sagar के गढ़ाकोटा थाना क्षेत्र में एक बस ट्राले से टकरा गई, जिसमें तीन यात्रियों की घटना स्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई और बाईस यात्री घायल हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल लाया गया। बताया जा रहा है कि ऐसी स्लीपर बस वाराणसी से इंदौर की ओर जा रही थी, जो तड़के गढ़ाकोटा के चनोआ के पास खड़े ट्राले में जा भिड़ी। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और काफी मशक्कत के बाद बस के गेट को कटर से काट कर घायलों को बाहर निकाला गया। थाना प्रभारी प्रशांत मिश्रा ने बताया, जनता और पुलिस के प्रयासों से बस में फंसे घायलों को निकाल लिया गया, जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई। सागर से अनिल वर्मा के साथ सलमान कुरैशी की रिपोर्ट।
रात में करीब साढ़े तीन बजे के लगभग के आसपास की बात है। साढ़े तीन घटना करीब तीन से साढ़े तीन के बीच में है। थाने पे था, खबर मिली एक्सीडेंट हो गया। रात्रि गश्त वाहन को मौके पे पहुंचा तो बस एक ट्राला में घुस गई थी जो रोड पे खड़ा हुआ था खराब होने के कारण। मौके पे पहुंचकर बस को स्थिति अत्यंत कठिन थी। बस को ना पीछे किया जा सकता था ना आगे किया जा सकता था। ऐसी स्थिति में जनता के सहयोग से और पुलिस ने मिलके और उसको बस को जे सी बी की मदद से पीछे से दरवाज़ा तोड़ के घायलों को निकाला, कुछ को साइड से निकाला। पुलिस के प्रयासों से काफ़ी प्रयास किए गए और जनता के भी प्रयास हुए उसमें, जिसमें करीब बाईस के लगभग घायल होना पता चला है और तीन लोगों की मृत्यु हो गई है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।